अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome to my channel Aspirants of Future. As you all know that last video lecture में हमने Geometry की जो 2D figures हैं उनके तमाम Formulas, Concepts और Diagrams को डिस्कस किया था। तो आज हम 3D figures, उनके Formulas और उनके सारे Concepts को डिस्कस करने जा रहे हैं। 2D figures का जो लेक्चर है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो इस चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज के लेक्चर में हम जिन 3D figures को डिस्कस करेंगे उनमें सबसे पहले आपके पास Cube है, सेकंड नंबर पे आपके पास हम Cuboid डिस्कस करेंगे, फिर हम Sphere के सारे Concepts को डिस्कस करेंगे, फोर्थ नंबर पे हम Hemi-Sphere के सारे Concepts डिस्कस करेंगे, फिफ्थ नंबर पे हम Cylinder के सारे Formulas और उसकी बेसिक्स को डिस्कस करेंगे और लास्ट पे हम Cone के Formulas वगैरह को डिस्कस करेंगे। तो लेक्चर को एंड तक देखिए ताकि आपको तमाम 3D figures के Formulas, Concepts की प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग हो सके। 3D figures में सबसे पहले हम Cube के Formulas और Concept को डिस्कस, डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आपके पास Cube की डेफिनेशन क्या है। ऐसी 3D figure जिसमें आपके पास लेंथ, विड्थ और हाइट इक्वल हो और उसके छह स्क्वायर फेसेस हों। अब स्क्वायर की डेफिनेशन क्या है, जिसमें लेंथ और विड्थ बराबर होती है, ये एक स्क्वायर होता है। अब वो कह रहा है कि एक ऐसी थर्ड डायमेंशन जो कि हाइट है उसकी वैल्यू भी अगर लेंथ और विड्थ के इक्वल आ जाती है तो उसको आप Cube बोलते हैं। तो आपके पास ये देखिए, ये एक Cube को दिखाया गया है। एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हैं कि डाइस जो होता है ना, लूडो का दाना, वो आपके पास एक Cube होता है। इसी तरह जो पजल Cube होता है उसको भी Cube बोलते हैं, जिसमें लेंथ विड्थ हाइट बराबर होगी, वो आपके पास क्यूब्स होंगे। आपके पास यहाँ पे इनकी जो टर्मिनोलॉजीज है उनको डिस्कस करते हैं। देखें जो ग्रीन कलर में आपके पास है उसको आप एज बोलते हैं, वो ग्रीन कलर में साथ शो किया गया है। और एक Cube में तमाम जो एजेस की तादाद होती है वो 12 होती है। उसके बाद ब्लू कलर में देखें आपके पास वर्टेक्स होता है, इसको कोना भी कहते हैं उर्दू में। तो आपके पास एक Cube में टोटल 8 वर्टिसेस होते हैं। और थर्ड नंबर पे आपके पास फेसेस हैं। आपके पास रेड कलर में एक फेस को कलर किया गया है, आप इस चीज को फेस बोलते हैं। तो एक Cube के अगर आपसे फेस पूछे जा रहे हैं तो वो छह बनते हैं। जिस तरह लूडो का दाना है ना, उसमें छह साइड्स हैं डाइस में, तो वो आपके पास एक Cube है, Cube की 6 साइड्स। तो आपने इस तरह इनकी टर्मिनोलॉजीज याद रखनी है, पेपर में डायरेक्टली ये पूछे जाते हैं। हमें बताइए जी एक Cube में कितने एजेस होते हैं, कितने फेसेस होते हैं, कितने वर्टिसेस होते हैं, तो आपको इन सबका पता होना चाहिए।
अब हम 3D figures में उनके surface area और volume को डिस्कस करते हैं। surface area क्या होता है? आपके पास एक अगर साइड है, यहाँ पे Cube है, Cube की हर साइड एक स्क्वायर होती है, तो अगर मैं एक साइड की लेंथ निकालना चाह रहा हूं तो वो आपके पास क्या होगी, लेंथ मल्टीप्लाई बाय हाइट या फिर लेंथ मल्टीप्लाई बाय विड्थ कर लें, कोई भी एक साइड होगी। लेंथ विड्थ और हाइट बराबर बराबर हैं तो मैं एक साइड का जो एरिया होगा उसको मैं कह सकता हूं कि वो एल स्क्वायर होगा। अब यहां पे हमें छह साइड का surface area निकालना है तो आप सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास surface area का formula आ जाएगा सिक्स एल स्क्वायर। एक साइड का एरिया क्या होगा, एल स्क्वायर, क्योंकि स्क्वायर साइड है और ये टोटल छह साइड्स हैं, तो आप इसको सिक्स एल स्क्वायर के साथ डिनोट करेंगे, surface area आ जाएगा सिक्स एल स्क्वायर। अगर आपको Cube के एक साइड की लेंथ दी गई है, surface area पूछा जा रहा है, तो आप यहाँ पे एल की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दें, आपके पास surface area आ जाएगा। इसी तरह अगर आपसे volume पूछा जा रहा है तो Cube के केस में लेंथ विड्थ और हाइट बराबर होते हैं तो तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, तो L multiply by L multiply by L, तो आपके पास volume जो है वो एल Cube आ जाएगा। और आपके पास अगर ये पूछा जा रहा है कि हमें बताएं इनके तमाम एजेस को एड अप करके क्या आंसर आता है, तो आपको पता है कि इसके जो एजेस हैं वो 12 होते हैं और Cube में जो एक एज की लेंथ है वो आपके पास एल के इक्वल होती है, तो आपके पास जो sum of edges, sum of edge length आएगा वो आपके पास 12 इंटू एल आएगा। एल किसी एक साइड की लेंथ है, आपने 12 से मल्टीप्लाई कर देना है तो sum of edges, sum of edge length आपके पास आ जाएगा एक Cube के लिए। ये आपके पास ब्लैक कलर में एक लाइन मैंने लगाई है जिसको मैंने डायगोनल के साथ डिनोट किया। तो आपके पास एक Cube में ये मैंने एक डायगोनल शो किया है। अगर आपसे ये पूछा जाता है कि एक Cube के अंदर कितने डायगोनल्स होते हैं तो आपने कहना है एक Cube में 16 डायगोनल्स एग्जिस्ट कर सकते हैं। ये वैल्यू याद रख लें, पेपर में पूछा जा सकता है एक Cube में कितने डायगोनल्स होते हैं, तो आपने कहना है 16 होते हैं। अब हम Cuboid की डेफिनेशन, उनके Concepts को डिस्कस करते हैं। लास्ट फिगर में हमने Cube को डिस्कस किया है। Cube में क्या होता है, आपके पास लेंथ, विड्थ और हाइट तीनों की वैल्यूज एक दूसरे के इक्वल होती हैं। Cuboid में थोड़ा सा फर्क है, वो भी 3D figure है, उसमें भी लेंथ विड्थ हाइट होती है। बस आप ये याद रख लें कि लेंथ, विड्थ और हाइट में से तीनों में से कोई एक चीज अगर वेरी कर गई है तो आपके पास वो Cuboid बन जाएगा। मतलब लेंथ और विड्थ बराबर हैं, हाइट डिफरेंट है तो वो Cuboid बन गया। लेंथ और हाइट बराबर हैं, विड्थ डिफरेंट है तो वो Cuboid बन गया। विड्थ और हाइट बराबर हैं, लेंथ डिफरेंट है तो वो भी Cuboid बन गया। अगर तीनों के तीनों डिफरेंट है फिर भी वो Cuboid ही होगा। तो आपके पास ये डेफिनेशन बताई गई है, 3D figure with any of L length, W width और height H are unequal. Length, width और हाइट में से कोई एक चीज भी अनइक्वल हो गई तो वो Cuboid बन जाएगा। आपके पास ये Cuboid की देखें डायग्राम शो की गई है, इसमें देखें लेंथ ज्यादा है, विड्थ और हाइट बराबर बराबर लग रहे हैं, तो आपके पास ये जो डायग्राम है ये Cuboid कहलाएगी। इसमें भी आपके पास वर्टिसेस 8 होंगे, एजेस जो हैं वो भी 12 होंगे और फेसेस जो हैं वो 6 ही होंगे। बस एक डायमेंशन की लेंथ ऊपर नीचे हो जाएगी बस। इसका जो surface area है वो आपके पास two H into L plus W आएगा according to the given figure. इसमें हम अगर एक साइड की लेंथ निकालेंगे, जो एक साइड का एरिया निकालेंगे वो एल मल्टीप्लाई बाय एच आ जाएगा, वो 4 हैं, और जो साइड वाली लेंथ है वो आपके पास एच मल्टीप्लाई बाय डब्ल्यू आ जाएगा। तो इनका जो कंप्लीट सम अप formula है वो आपके सामने शो किया गया है, two H into two L plus W. आपको अगर एक Cuboid की लेंथ, विड्थ और हाइट दी जाती है और surface area पूछा जाता है तो आप ये वाला formula लगाकर आसानी से surface area निकाल सकते हैं। एल, डब्ल्यू और एच पुट करें, आपके पास आंसर आ जाएगा। इसके volume के लिए आप क्या करेंगे, आपने लेंथ, विड्थ और हाइट को मल्टीप्लाई कर देना है। तो यहाँ पे इनमें से कोई भी इक्वल और अनइक्वल हो सकता है, तो हम इसको जनरल फॉर्म में लिख देते हैं length multiply by width multiply by height. आपसे लेंथ, विड्थ और हाइट अगर गिवन है, volume पूछा जा रहा है, तो आप तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे, आपके पास Cuboid का volume आ जाएगा। अगर इस केस में आपसे पूछा जा रहा है कि हमें बताएं Cuboid में सम ऑफ एज लेंथ कितना होगा, तो आपने 4 times L plus W plus H कर देना है। इसमें एल लेंथ, डब्ल्यू विड्थ और एच हाइट होगा, तो आपने तीनों को सम अप करके 4 से मल्टीप्लाई कर देना है, आपके पास सम ऑफ एज लेंथ आ जाएगा फॉर अ गिवन Cuboid. ये आपके पास मैंने क्रॉस में लाइन शो की है, इसको आप डायगोनल कहते हैं। तो जैसे मैंने बताया Cube में आपके पास 16 डायगोनल होते हैं, तो Cuboid में भी आपके पास 16 डायगोनल्स एग्जिस्ट करते हैं। तो ये चीज याद रखिएगा, एमसीक्यूज में पूछी जा सकती है। जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नेक्स्ट जो डायग्राम हम डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम आपके पास Sphere है। Sphere की डेली लाइफ में बहुत सारे एग्जांपल्स हैं, आपके पास टेनिस बॉल है, फुटबॉल है, बास्केटबॉल है। तो ये आपके पास एक कंप्लीट जो गोल शक्ल है, a set of 3D points, uh, set of points in 3D lying at same distance from center। एक आपके पास थ्री डी, uh, थ्री डायमेंशन में काफी सारे पॉइंट्स अगर एग्जिस्ट कर रहे हो एक गिवन पॉइंट से, यानी कि जिसको सेंटर कहा जाता है, उससे तमाम डिस्टेंस जो है वो बराबर बराबर फासले पर हो, तो उसको आप Sphere कहते हैं। ये आपके पास Sphere की डायग्राम शो की गई है।
अब हमसे अगर यह पूछा जाए कि हमें बताएं इसका surface area क्या होगा, तो आप इसका surface area का formula याद रख लें, फोर पाई आर स्क्वायर होता है। surface area से यह मुराद है कि अगर आपके पास एक फुटबॉल है, उसकी जो जिल्द है, उसकी जो स्किन है, वो कितना एरिया कवर अप कर रही है, तो आप फोर पाई आर स्क्वायर वाला formula लगाएंगे, आपके पास surface area का formula, surface area का आंसर आ जाएगा। अगर आपसे डायामीटर गिवन है और आपसे कहा जा रहा है surface area बताएं, तो फिर आप पाई डी स्क्वायर करेंगे, आपके पास surface area का formula आ जाएगा। अगर आप डायमीटर वाला formula नहीं भी याद रखना चाह रहे तो आप रेडियस का formula याद रख लें। Radius is equal to distance divided by diameter divided by two होता है। तो अगर आपसे यह कहा जा रहा है कि डायामीटर इतना है, हमें बताएं surface area कितना है, आपने रेडियस वाला formula लगाना है, वहां से आप डायमीटर की वैल्यू पुट करके रेडियस निकाल लेंगे, उसको आप फोर पाई आर स्क्वायर में पुट करके surface area निकाल सकते हैं। और अगर आपसे इसका volume पूछा जाए तो ये कितना स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, तो अगर इन टर्म्स ऑफ रेडियस आपने फाइंड करना है तो आप करेंगे four by three pi r cube. और अगर आपसे डायमीटर गिवन है और फिर आपसे volume पूछा जा रहा है तो फिर आप करेंगे pi d cube divided by six. आपकी अपनी चॉइस है, आप सिर्फ रेडियस वाले Formulas याद रख लें या डायमीटर वाले याद रख लें और साथ में r is equal to d divided by two याद कर लें। तो जो भी वैल्यू दी होगी उसके अकॉर्डिंगली आप मूव ऑन कर लें, आपको आसानी से surface area भी पता चल सकता है, volume भी पता चल सकता है। I will recommend कि आप रेडियस वाले Formulas याद रखें और साथ में r is equal to d divided by two याद रखें, आप किसी भी तरह के क्वेश्चन में कंफ्यूज नहीं होंगे। नेक्स्ट डायग्राम हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो आपके पास है Hemi-Sphere. जिस तरह हमारे पास एक पूरा Sphere होता है, पूरा बॉल है, पूरा फुटबॉल है, बास्केटबॉल है, उसको अगर आप बिल्कुल सेंटर से कट कर देते हैं, दो बराबर हिस्से में तकसीम कर देते हैं, तो उसको आप Hemi-Sphere बोलते हैं। डेफिनेशन दी गई है, it refers to exact half of a sphere. एक Sphere को बिल्कुल आप आधा कर दें। जिस तरह हमारी अर्थ है, अर्थ में एक नॉर्दर्न Hemi-Sphere होता है, एक साउदर्न Hemi-Sphere होता है, तो इसी तरह ये देखें डायग्राम में बताया गया है, ऊपर वाला एक अलहदा Hemi-Sphere होगा, नीचे वाला एक अलहदा Hemi-Sphere होगा, आधे आधे दो सर, आधे आधे दो स्फेयर्स हैं। तो अब हम उनकी टर्मिनोलॉजीज को डिस्कस करते हैं। ये देखें, ये आधा सेमी सेमी Hemi-Sphere एक शो किया गया है, इसमें जो ब्लू कलर में है वो आपके पास बेस कहलाती है और जो स्किन कलर में है ये उसका बाकी हाफ टॉप है। अब हमसे अगर यह पूछा जाए कि surface area कितना होगा, तो surface area यहाँ पे कंप्लीट बताना है। एक जो स्किन कलर में है वो भी सरफेस है और जो ब्लू कलर में है वो भी आपके पास सरफेस है, तो आप इसका जो कंप्लीट surface area बताएंगे वो ये बताएंगे थ्री पाई आर स्क्वायर. और अगर डायमीटर की फॉर्म में आप आंसर याद रखना चाह रहे हैं तो three by four pi d square, ये इसका surface area का formula होता है फॉर सेमी Hemi-Sphere. अगर आपसे इसका volume पूछा जा रहा है तो volume फाइंड करने के लिए आपके पास ये formula होता है two by three pi r cube, और अगर आप डायमीटर की फॉर्म में याद रखना चाह रहे हैं तो pi d cube divided by three होता है। I will repeat the same step once again कि अगर आप रेडियस वाले Formulas याद रख लेते हैं तो आपको डायमीटर गिवन हो तब भी आप आसानी से फाइंड कर सकते हैं। तो हर केस के लिए आप रेडियस वाले Formulas याद रख लें, आपको किसी भी स्टेप पे मुश्किल नहीं होगी।
फिफ्थ नंबर पे जो डायग्राम हम डिस्कस करने जा रहे हैं 3D, वो आपके पास है जी Cylinder. Cylinder की डेफिनेशन क्या है? 3D solid with two parallel bases. आपके पास एक 3D figure है जिसमें दो पैरेलल बेसिस हैं उसकी, और वो एक कर्व्ड सरफेस के साथ ज्वाइन की गई हैं। ये देखें, ये आपके पास डायग्राम है, इसमें जो टॉप पे है और जो बेस पे है, दो बेसिस हैं वो एक दूसरे के पैरेलल हैं, और आपके पास एक कर्व्ड सरफेस के साथ उनको ज्वाइन किया गया है, तो ये आपके पास Cylinder की फॉर्म बनती है। इसमें आर इसका रेडियस है, जो दरमियान में है वो इसका एक्सिस है, और जो एच है वो इसकी हाइट है। आपसे अगर ये पूछा जाए कि हमें बताएं surface area क्या होगा एंड्स को इंक्लूड करके, तो फिर आपने इसका formula बताना है two pi r into h plus r. इसमें जो एच है वो हाइट है, जो आर है वो आपके पास रेडियस होगा। और अगर आप डायमीटर की फॉर्म में आंसर याद रखना चाह रहे हैं तो आपके पास नेक्स्ट formula है pi d into h plus d divided by two. इसमें आपने डायमीटर पुट कर देना है। तो अगर आपको डायमीटर गिवन हो तो ये वाला formula लगा लें, रेडियस गिवन हो तो पहले वाला formula लगा लें, और आपके पास इजीली इसका आंसर आ सकता है। अगर आपसे ये कहा जाए कि एक्सक्लूडिंग एंड्स, एंड को, एंड्स को एक्सक्लूड करके बताएं क्या surface area आता है, तो फिर आपने सिर्फ pi r, two pi r h use करना है और कुछ नहीं लिखना। अगर एक्सक्लूडिंग एंड्स है तो उसके केस में लिखना है two pi r h, that's it. और radius is equal diameter divided by two होता है। अगर आप डायमीटर वाला formula नहीं याद रखना चाह रहे तो आप सिर्फ रेडियस वाला याद रख लें। अगर आपको डायमीटर आता है तो डी बाई टू करके रेडियस निकाल लें, रेडियस को surface area वाले formula में पुट करके आप surface area भी इजीली निकाल सकते हैं। अगर आपके पास Cylinder का volume पूछा जा रहा है तो फिर आप pi r square h use करेंगे। अगर आपको रेडियस गिवन है तो पाई आर स्क्वायर एच, ये आपके पास Cylinder का volume आ जाएगा। नेक्स्ट डायग्राम है वो आपके पास Cone है। Cone की शेप क्या होती है? एक ऐसी 3D सॉलिड जिसमें एक फ्लैट सरफेस हो और एक कर्व सरफेस हो। आपके पास डायग्राम दिखाई गई है, देखें ये जो नीचे है ये आपके पास एक फ्लैट सरफेस है जिस पर रेडियस लिखा हुआ है, ये इसकी बेस भी कहलाती है, और आपके पास ऊपर जो सरफेस है वो एक कर्व्ड सरफेस है। तो ये दोनों मिलकर एक Cone बनाते हैं। इसमें जो टर्मिनोलॉजीज हैं वो नीचे जो सर्कुलर पार्ट है, जो बेस है, उसमें रेडियस शो किया गया है। जो टॉप कॉर्नर होता है उसको आप वर्टेक्स बोलते हैं। जो इसके परपेंडिकुलर सेंटर से लेकर वर्टेक्स तक लाइन होती है वो इसकी परपेंडिकुलर हाइट कहलाती है, और जो इसकी टिल्टेड हाइट होती है उसको आप स्लांट हाइट भी कहते हैं। ये आपके पास Cone की टर्मिनोलॉजीज हैं। अब अगर इसका surface area पूछा जा रहा है तो आपके पास ये इसके surface area का formula है pi r into r plus square root h square plus r square.
और अगर आपको डायमीटर गिवन है तो आप रेडियस का formula, रेडियस की वैल्यू निकाल सकते हैं डायमीटर को टू से डिवाइड करके और उसको इधर पुट करके surface area निकाल सकते हैं। और अगर आपसे इसका volume पूछा जाएगा तो फिर आप pi r square h divided by three, इसमें आप आर और एच पुट करेंगे, आपके पास volume आ जाएगा। ये जो आर और एच है ये Cone का रेडियस है और जो एच है वो आपके पास हाइट होगी। तो अगर आपसे रेडियस और हाइट गिवन है तो आप Cone का surface area और volume इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये थी हमारे पास 3D figures का सारा ओवरव्यू। जो स्टूडेंट्स गेट, नेट और हैट की प्रिपरेशन के लिए हमें ज्वाइन करना चाहते हैं वो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या दिए गए ईमेल पर कांटेक्ट कर सकते हैं। उनको इंशाल्लाह बहुत अच्छा कोर्स पढ़ाया जाएगा। Thank you so much for watching full video. Please like, share and subscribe for more video lectures. Take care. Allah Hafiz. Assalamu alaikum.